INQUILAB TV prime time समाचार में आपका स्वागत है।
राज्य ग्रामीण आवास सेवा संघ द्वारा प्रतिरोध मार्च निकालते हुए मुख्यमंत्री का पुतला दहन किया गया। बेगूसराय में राज्य आवास कर्मी संघ बिहार के आह्वान पर जिला इकाई बेगूसराय द्वारा गुरुवार को सामूहिक अवकाश के तीसरे दिन जिले के तमाम आवास कर्मी सामूहिक अवकाश पर डटे हुए हैं। सामाजिक दूरी का पालन करते हुए दर्जनों की संख्या में उपस्थित आवास कर्मियों ने सरकार द्वारा उच्च स्तरीय कमेटी की अनुशंसा के बावजूद नियमित नहीं करने के विरुद्ध समाहरणालय गेट पर जोरदार प्रतिरोध करते हुए अपनी मांगों के समर्थन में आवाज बुलंद की। आवास संघ के जिला मंत्री सिकंदर कुमार ने सरकार की कर्मचारी विरोधी नीति की घोर भर्त्सना करते हुए सरकार पर संविदा कर्मी के साथ ठगने का आरोप लगाया है। उन्होंने आवास कर्मियों सहित अन्य संविदा कर्मियों को भी वेतनमान के साथ सेवा नियमित करने की मांग की है। राज्य संघ के निर्णय अनुसार उच्च स्तरीय कमेटी की रिपोर्ट को नहीं लागू करने के विरोध में कार्यकारी अध्यक्ष आशुतोष कौशिक के नेतृत्व में आवास कर्मियों ने मुख्यमंत्री का पुतला दहन कार्यक्रम किया। विरोध रैली में कार्यकारी अध्यक्ष डॉक्टर आशुतोष कौशिक, जिला मंत्री सिकंदर कुमार, संयुक्त मंत्री सुमित कुमार, उपाध्यक्ष संजीव कुमार, राम प्रवेश, मनीष, राजीव, प्रेमजीत, आयुष, दिनेश, आलोक, रोशन, राहुल, सुमन, रामबली, वीरेंद्र सहित अन्य दर्जनों आवास कर्मियों ने भाग लिया।
सेवा नियमितीकरण करना होगा, करना होगा, करना होगा। वेतनमान देना होगा, देना होगा, देना होगा। नहीं तो होगा इनकलाब जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। नीतीश सरकार होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। नीतीश सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। नीतीश सरकार हाय हाय, हाय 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 हाय। इनकलाब। संविदा कर्मी महासंघ और राज्यकर्मी आवास संघ बिहार के द्वारा निर्णय अनुसार हम लोग आज हड़ताल के तीसरे दिन भी लगातार मैदान में डटे हुए हैं। और जो है उच्च स्तरीय कमेटी का गठन किया गया था 2015 चुनाव के पूर्व, और उसके बाद उच्च स्तरीय कमेटी का जो है निर्णय भी आ गया, उसका स्वीकृति भी दिया जा चुका है। बावजूद इसके नीतीश सरकार के द्वारा जो है 2018 के अगस्त में 15 अगस्त को जो है इसका घोषणा भी कर दिया गया कि जितने भी संविदा कर्मी हैं चौधरी कमेटी की अनुशंसा के आधार पर हम लोग जो है उसको नियमित करेंगे। बावजूद इसके हम लोगों के साथ सिर्फ छल करने का ही प्रयास कर रही है, वोट बैंक की राजनीति कर रही है। हमारी जो पारिवारिक स्थिति है दिन प्रतिदिन जो है बिगड़ती जा रही है। अब वो बात नहीं है कि हम लोग पहले तो कुमारे आए थे, लेकिन आजकल हम लोग जितने भी कर्मी हैं सभी लोग शादीशुदा है, बाल बच्चेदार हैं, उनकी पढ़ाई लिखाई, मेडिकल खर्चा, तमाम तरह की जो है जरूरत के साधन है उसको हम लोग भरपूर पूरा करने में जो है असक्षम साबित हो रहे हैं। चूँकि सरकार का जो हम लोगों के साथ कर्मचारी विरोधी का जो रवैया है ये लगातार दिन प्रतिदिन जो है एक समस्या का रूप जो है लेते जा रहा है। अगर हमारी सेवा को नियमित नहीं करती है, वेतनमान नहीं देती है, तो हम लोगों को उग्र आंदोलन के साथ अनिश्चितकालीन हड़ताल पर भी जाने को विवश करेगा।
धरना प्रदर्शन किया गया, किन बातों को लेकर?
संविदा कर्मी महासंघ के आह्वान पर बिहार के सारे संविदा कर्मी और बेगूसराय जिला के सारे संविदा कर्मी 3 दिनों से सामूहिक अवकाश पर हैं। आज हम तीसरा दिन है और तानाशाह बिहार सरकार का आज हम लोग आक्रोशित होकर के पुतला दहन किए हैं और अपनी मांगों को लगातार 5 वर्षों से मांगा जा रहा है, लेकिन चौधरी कमेटी के इंतजार में थे, वो भी आ गया, उसका गांधी मैदान से घोषणा भी किए, उसके बाद अभी तक लागू नहीं किया गया है। इस इलेक्शन अब नज़दीक है और वो चाहते हैं इस बार भी हम इन लोगों को धोखा में रखें और इस बार भी हम गद्दी पर बैठें, जो ये संभव प्रतीत नहीं होता है। आज नीतीश कुमार बिहार सरकार के द्वारा बिहार के लाखों युवाओं का भविष्य बर्बाद कर दिया गया है संविदा रूपी नौकरी दे करके। ये क्या विकास है, हम पूछना चाहते हैं बिहार सरकार से। हमारी मांग जो बिहार के जितने भी हम युवा हैं, 8.5 लाख हम लोग संविदा कर्मी है, उनका नियमित किया जाए। अगर नहीं किया जाएगा हम लोग ये आंदोलन सड़क से लेकर के संसद तक चलाएंगे।
क्या नाम है?
मेरा नाम आशुतोष कौशिक हुआ, कार्यकारिणी जिला अध्यक्ष।
INQUILABTV समाचार आपको अच्छे लगे तो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए।